नेक्स्ट टाइप का इंटरैक्शन जो हम यहाँ पर सीखने वाले हैं वो है Commensalism. Commensalism कई तरह के ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलता है। ये ऐसा इंटरस्पेसिफिक इंटरैक्शन रहता है जहाँ पर एक ऑर्गेनिज्म को तो बेनिफिट होता है, लेकिन दूसरा ऑर्गेनिज्म वहाँ पर न्यूट्रल रहता है। उसे ना तो कोई बेनिफिट होगा और ना ही कोई नुकसान होगा। देख लेते हैं Commensalism की definition. So commensalism is an association between two organisms in which one benefits and the other derives neither benefit nor harm. यानी कि ये ऐसा एसोसिएशन रहता है दो ऑर्गेनिजम्स के बीच में जहाँ पर एक ऑर्गेनिज्म जो है वो बेनिफिट करता है और दूसरा ऑर्गेनिज्म वहाँ पर ना तो बेनिफिट हो रहा है और ना ही वो हार्म हो रहा है। एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। तो यहाँ पर दिखाया है एक मैंगो ट्री जिसके ऊपर ग्रो करते हैं कुछ ऑर्किड्स। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ऑर्किड्स को यहाँ पर बेनिफिट मिलता है कि उन्हें एक हैबिटेट के तौर पर मैंगो ट्री मदद कर रहा है। और वहीं अगर हम बात करें मैंगो ट्री की तो वो अनअफेक्टेड रहता है। तो ये जो यहाँ पर इनके बीच में रिलेशन है वो Commensalism को शो कर रहा है। इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल्स एक्वाटिक ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलता है जहाँ पर कुछ बार्नेकल्स जो होते हैं वेल्स की बैक के ऊपर रहते हैं और जैसे जैसे वेल स्विम करता है तो वैसे वैसे बार्नेकल्स को माइक्रो ऑर्गेनिज्म मिलते रहते हैं जिनके ऊपर वो फीड करते हैं। तो यहाँ पर वेल को कोई नुकसान नहीं हो रहा क्योंकि वो सिर्फ उनकी बैक के ऊपर बैठे हुए हैं, तो इसीलिए ये भी एक Commensalism का एग्जाम्पल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है बार्नेकल्स। इसी तरह का एक और एग्जाम्पल हमें देखने को मिलता है इन बर्ड्स की स्पीशीज और साथ ही कैटल्स के बीच में। ये बर्ड्स जो हैं वो हैं ईग्रेट्स और ये पाई जाती हैं कैटल्स के ऊपर। तो ये जो ईग्रेट्स होती हैं ये कैटल्स की बैक के ऊपर जाकर बैठ जाती हैं जब कैटल्स जो हैं वो ग्रेजिंग कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर ये बैक के ऊपर क्यों जाके बैठती है? क्योंकि जैसे जैसे कैटल्स जो है वो घास के बीच में घुसकर वहाँ पर जाकर ग्रेजिंग करते हैं तो वहाँ पर जो भी छोटे-छोटे इंसेक्ट्स हैं वो उन घासों के बीच से निकलकर बाहर आ जाती हैं और ईग्रेट्स को आसानी रहती है उनके ऊपर फीड करने के लिए। यही रीजन होता है कि ये जो है कैटल्स के साथ ऐसे एसोसिएटेड रहती हैं क्योंकि यहाँ पर इन बर्ड्स की स्पीशीज को फायदा मिल रहा है। और वहीं अगर हम बात करें इन बफेलोज या इन कैटल्स की तो इनको किसी भी तरीके का यहाँ पर कोई नुकसान नहीं हो रहा। तो ये रिलेशनशिप भी एक Commensalism का एग्जाम्पल है। इसी तरह का एग्जाम्पल देखने को मिलता है क्लाउन फिश और सी एनिमोन के बीच में।
जो सी एनिमोन होते हैं उनके टेंटेकल्स बहुत ही ज़्यादा लंबे और क्लिंजी रहते हैं और इनका फ़ायदा उठाते हैं ये क्लाउन फिश। जो क्लाउन फिश हैं इन टेंटेकल्स के बीच में जाकर छुप जाती हैं ताकि वो अपने प्रेडेटर से बच सकें। तो यहाँ पर क्लाउन फिश को ये फ़ायदा मिलता है कि उन्हें प्रेडेशन से प्रोटेक्शन मिलती है और वहीं अगर हम सी एनिमोन की बात करें तो उन्हें किसी भी तरीके का यहाँ पर कोई नुकसान नहीं हो रहा, क्योंकि उनके टेंटेकल्स जो होते हैं वो स्टिंगिंग होते हैं। तो यानी अगर प्रेडेटर उनकी तरफ आएगा तो वो खुद को तो आसानी से प्रोटेक्ट कर ही लेते हैं, साथ ही वो क्लाउन फिश को भी वहां पर प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर पाते हैं। और ये जो एग्जाम्पल है ये भी Commensalism का ही एक एग्जाम्पल है।